काफ़ी लोगों ने ये पूछा है कि दिन की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। तो दिन की शुरुआत आप एक Whey Protein ड्रिंक से कर सकते हैं, प्रोटीन शेक से कर सकते हैं। और आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ अवतार Whey Protein का, जिसको मैंने कुछ दिन पहले ही मंगाया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक diabetes coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो काफ़ी लोगों ने यह सवाल किया है कि दिन की शुरुआत कैसे करें। तो दिन की शुरुआत आप बहुत सारे चीज़ से कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि अंडे से कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप दूध पी के अपना दिन की शुरुआत करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। अगर आप Whey Protein लेके अपनी दिन की शुरुआत करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। आज मेरे पास है whey protein, Avtar whey protein, इसका मैंने ऑलरेडी रिव्यू किया हुआ है। तो आज मैं अपनी दिन की शुरुआत इसी से करूंगा और करके देखूंगा इसको पीने के बाद क्या मेरी शुगर बढ़ती है या घटती है या सेम रहता है। इसके साथ मैं आज और कुछ नहीं खाऊंगा, सिर्फ और सिर्फ इसका क्या, अ, रिएक्शन होता है मेरे बॉडी में वो चेक करने के लिए आज मैं सिर्फ इसका एक स्कूप लूँगा। इसका जो एक स्कूप है ये 35 ग्राम का एक सर्विंग है, एक स्कूप है, जिसमें 141 कैलोरीज मिल जाएंगे। फैट मिलेगा 2.1 ग्राम, ज़्यादा नहीं है। कार्बोहाइड्रेट भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 3 ग्राम मिलेगा। और प्रोटीन जो है 27.6 ग्राम इसमें प्रोटीन मिलेगा। फाइबर इसमें नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ Whey Protein है और कुछ नहीं है। अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। इसका ऑलरेडी मैं रिव्यू कर चुका हूं। इसकी मिक्सिबिलिटी बहुत अच्छी है, टेस्ट भी ठीक है, क्योंकि ये अनफ्लेवर्ड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके साथ बाकी सारे चीज़ मिला के आप ले सकते हैं। अभी जो टाइम देख रहे हैं आप, ठीक है, आठ बज के इक्कीस मिनट हुआ है। तो मैं एक शुगर चेक करूँगा और ये मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर होगा। ये स्ट्रिप लगा दिया हमने, हमारे ग्लूकोमीटर जो है बिल्कुल रेडी है। एक प्रिक कर लेते हैं, कौन आ गया और ये काउंटडाउन शुरू। तो 137, ठीक है, 137 है मेरा आज का फास्टिंग। और अभी जो है मैं एक स्कूप ये शेकर में डालूंगा, ठीक है। मैंने शेकर में ऑलरेडी 400 एम एल पानी ले रखा है, तो इसमें मैं एक स्कूप मिला के फिर इसको पीऊँगा, ठीक है, और कुछ नहीं पीऊँगा आज। और एक स्कूप में 35 ग्राम होता है, ये देखिए ऐसे एक स्कूप आपको मिलेगा, ठीक है। काफ़ी बड़ा स्कूप है ये। एक सेकेंड, इसको पहले निकालते हैं। तो ये देखिए एक स्कूप है, ये मैंने इसमें डाल दिया, ओके।
अब इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसको शेक करिए अच्छे से। ये अच्छे से शेक करिए, शेकर में अच्छे से मिल जाता है, है ना। ये देखिए इसकी मिक्सिबिलिटी बहुत अच्छी है। दैट्स इट. अब इसको डाल के देखते हैं। ये देखिए कैसा मिक्स हो गया बढ़िया से। पूरा डाल लेते हैं। तो ये 400 ml में मैंने मिलाया है, ठीक है, 400 ml में मिलाया। ये देखिए पूरा खाली है और बहुत अच्छे से मिक्स भी हो गया है ये। हाँ, मज़ा आ गया। तो एक स्कूप Whey Protein मैंने पी लिया है और अगर ये प्रोटीन अच्छा है तो मेरा शुगर लेवल स्पाइक नहीं करेगा। टाइम आप देख सकते हैं 8:24 है। दस बज के चौबीस मिनट पे अपनी पीपी ब्लड शुगर लेवल चेक करूंगा। दस बज के चौबीस मिनट पे देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। अगर ये प्रोटीन अच्छा है तो मेरा शुगर लेवल 140 के ऊपर नहीं जाएगा और अगर 140 के ऊपर जाता है इसका मतलब है कि ये प्रोटीन आपके ब्लड शुगर को स्पाइक कर सकता है, ठीक है। तो 2 घंटे बाद इस प्रोटीन का जांच हो जाएगा, पता चल जाएगा। मेरे को फ़िलहाल डायबिटीज़ नहीं है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इंसुलिन रेजिस्टेंस है, प्री डायबिटीज़ है, तो इसीलिए मेरी शुगर स्पाइक नहीं होनी चाहिए इसको पीने के बाद। इनफैक्ट किसी डायबिटीज़ के मरीज़ का भी स्पाइक नहीं होना चाहिए अगर प्रोटीन अच्छा है तो। तो इसीलिए 2 घंटे बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। देखेंगे कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। तो मैं मिलूंगा आप लोगों से एग्जैक्टली 2 घंटे बाद। तो दोस्तों एग्जैक्टली 2 घंटा हो चुका है, आप टाइम देख सकते हैं दस बज के अट्ठाईस मिनट है। एग्जैक्टली 2 घंटा हो गया है मुझे एक स्कूप प्रोटीन पाउडर लिए हुए। तो सबसे पहले एक ब्लड शुगर लेवल चेक करते हैं, देखते हैं मेरे ब्लड शुगर अभी कितना आता है। ये मेरा पीपी ब्लड शुगर होगा। ये ग्लूकोमीटर रेडी है, देख लीजिए, और एक प्रिक करते हैं।
और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देख सकते हैं कि मेरा ब्लड शुगर जो है 142 है, 137 मेरा ब्लड शुगर था फास्टिंग और 142 आया है। तो ठीक है, टाइम इन रेंज में है और ये 10% वेरिएशन भी होता है, तो हो सकता है कि 140 के नीचे भी हो, तो 10% वेरिएशन होता है, ठीक है। तो 142 जो है बिल्कुल नॉर्मल रेंज में है, ज़्यादा नहीं है। तो प्रोटीन पाउडर आप ले सकते हैं, ये जो पाउडर है इसको आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं आपको फिर भी रिकमेंड करूँगा कि सिर्फ और सिर्फ Whey Protein ना ले, Whey Protein के साथ आप कुछ बादाम ले ले या कुछ अखरोट ले ले, ठीक है, अंडा ले ले, कुछ और चीज़ ले ले ताकि आपकी शुगर लेवल ना बढ़े, क्योंकि कई बार सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन पाउडर लेने से भी आपकी शुगर लेवल बढ़ सकता है। काफ़ी लोग ये पूछते हैं कि क्या मिल्क ले सकते हैं, दूध पी सकते हैं खाली पेट सुबह उठ के? बिल्कुल पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो भी आपको अच्छा लगे आप ले सकते हैं। ये Whey Protein मुझे ठीक लग रहा है, टेस्ट इसका ठीक लग रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपका और भी कुछ सवाल है तो आप मेरे से सवाल पूछ सकते हैं। diaafit App को डाउनलोड करिए, diaafit App को डाउनलोड करके डायबिटीज़ दरबार में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और आपका जो भी सवाल होगा हर सवाल का जवाब मैं डायबिटीज़ दरबार में देता हूँ। डायबिटीज़ दरबार कब लगता है? डायबिटीज़ दरबार लगता है diaafit App में हर मंगलवार को रात को 9 बजे। तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से एनरोल करिए और डायबिटीज़ दरबार में जुड़ जाइए और आप मेरे साथ one-to-one बात कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है कि वो कौन सा प्रोटीन पाउडर ले, कौन सा Whey Protein ले सकते हैं। मार्केट में ऐसे बहुत सारे Whey Protein हैं जो अच्छा नहीं होता है। ये फ़िलहाल तो मुझे ठीक लग रहा है, इसको आप लोग ट्राई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूंगा। वीडियो को यहाँ तक देख लिया, अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है रोज़ इस तरह से वीडियोस बनाने का, प्रिक करने का। फ़िलहाल मेरे को कोई डायबिटीज़ नहीं है, मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, मुझे सिर्फ और सिर्फ इंसुलिन रेजिस्टेंस है। और मैं ये देख रहा हूँ कि 80% लोग जो है वो हमारे वीडियोस देखते हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो अगर आप भी उनमें से एक है, वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे, क्योंकि मेरे हर आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन तभी आप तक पहुंचेगा। और आप तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा तो वीडियोस नहीं देखोगे, वीडियोस नहीं देखोगे तो ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशन आप मिस कर जाओगे। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।